हेलो दोस्तों आज का हमारा जो वीडियो है यह मोगरे स्विच के उपर है जो बॉयलर के अंदर वाटर लेवरल कंट्रोलिंग के लिए हम मोगरे स्विच लगाते हैं तो उसके अंदर जो मोगरे के अंदर स्विच रहता है तो रहता है। इस तो जो मोगरे स्विच के अंदर जो स्विच रहता है। इस तर्मक्स रहता है उसके अंदर यह कैसे करता है। तो यह दोनों अलग लग ठाव के यह परेट कैसे उते हैं इसके अंदर ये मागनेट लगाता है परमानेट जो इसके मेकनिजम को उप्रेट करता है तो इसमें मैगनेट में कहा रहता है दो पोल रहते हैं नौर्थ पोल और सौर्थ यह दूसरे को जो देखिए कि यह प्रेट करा रहा है तो यहां पे पिन लगा रहे लगी रहती है तो आप यह जैसे इसको मूव कराएंगे तो वह नीचे वाला मैकनेजम है जब बुच्वेशन में तो जो कोटेक्ट है मारे हमोव करेंगे वैसे यह 33 को दाचीश च historically करेंगे ज देखिए जैसे तक करें है तक है समय मेरे पास एक मैगणेट है यह परमाने इट अ है तो जो फ्लो टैता फैस्ट에 अंदर बहे एक मैंगनित रहता है तो जब वो जो मैगनेट है इसके पास आएगा तो इसे मूव करवाएगा और हमारा कॉंटेक्ट चेंज हो जाएगा यह देखिए तो यह देखिए फ्रेंड्स यह सब से चेंज हो रहा है तो इस तरह से हमारा जो है यह मोब्रे फ्लोट सुच्च है जो वाटर लेवल कंट्रोलर यह इस तरह से काम करता है यह देखिए प्रेंट्स जो इसमें क्या होता है वाटर लेवल कंट्रोल मोवरे में एक पाइप रहता है पाइप के अंदर फ्लोट चलता है तो जो फ्लोट का जो सेंसर है उसके अंदर यह मैगनेट रहता है मैगनेट मूब करेगा व यह ट्रेवल करेगा पाइप के अंदर जो मैगनेट ऐए फ्लोट उसके निचे रहता है तो जैसे पानी बढ़ेगा ज़ाद कम होगा यह फ्लोट ऐसे अपड yol आए इस तरह से तो इससे हम ले उसकते हैं up आटर लेवल कंट्रोल की तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेर एंड कमेंट करना एंड थैंक्स पॉर वाचिंग